हाय स्टूडेंट, मैं SUNDERPAL BROR COLLEGE के यूट्यूब चैनल में एक बार फिर आपका स्वागत है। हमने इसके पहले के वीडियो के अंदर जो आपकी ये बुक है B.Sc 1st year की पेपर सेकंड की, शैवाल शैवाक एवं ब्रायोफाइटा यानी एल्गी, लाइकेन और ब्रायोफाइटा, इसके अंदर एल्गी की प्रकृति, एल्गी का आवास, एल्गी में विभिन्न प्रकार के जो थैलस स्ट्रक्चर बनती है उसके बारे में पढ़ा था। और उसके बाद हम एल्गी में जनन पढ़ रहे थे। और एल्गी में जनन की यदि हम बात करें तो हम मैंने आपको बताया था कि एल्गी में तीन प्रकार के जनन होते हैं, जिनको हम वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन बोलते हैं, यानी कायिक जनन, अलैंगिक जनन और लैंगिक जनन। हमने इससे पहले के जो वीडियो हैं उसके अंदर यदि हम जनन की बात करें तो हमने कायिक जनन और अलैंगिक जनन के वीडियो के जरिए हमने एल्गी के अंदर रिप्रोडक्शन पढ़ लिया। और आज हम जो पढ़ रहे हैं वो पढ़ेंगे शैवालों में लैंगिक जनन कैसे होता है, यानी कि शैवालों में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे होता है। जब परिस्थितियाँ प्रतिकूल होती हैं तो शैवालों में लैंगिक जनन होता है। और इसमें क्या होता है, गैमेट्स जिन कोशिकाओं में बनते हैं उनको हम गैमेटोंजियम कहते हैं, यानी कि युग्मक धानी कहते हैं। समझ में आ गया ना कि जब प्रतिकूल परिस्थिति होती है तो शैवालों में जो जनन होता है वो लैंगिक जनन होता है। और लैंगिक जनन के अंतर्गत क्या होते हैं, युग्मक बनते हैं, गैमेट्स बनते हैं। और गैमेट्स जिन कोशिकाओं में बनते हैं उनको गैमेटेंजियम या युग्मक धानी कहते हैं। अब ये चीज़ समझने से पहले आप ये चीज़ देखो कि लैंगिक जनन की दृष्टि से यदि हम देखें तो शैवाल दो प्रकार के होते हैं। लैंगिक जनन की दृष्टि से शैवाल दो प्रकार के, एक तो होमोथैलिक एल्गी और एक हिटेरोथैलिक एल्गी। हम, हमने अभी यहाँ पर बात की पीछे कि लैंगिक जनन के अंदर गैमेट्स बनते हैं, यानी कि युग्मक बनते हैं। तो जब एक ही थैलस में बने हुए युग्मक यदि आपस में जुड़ते हैं, यानी कि संयोग करते हैं, संयोजन करते हैं, तो ऐसे थैलस को हम समथैलस कहते हैं या होमोथैलिक एल्गी कहते हैं। यानी कि थैलस जो मैंने आपको पहले बताया था कि थैलस एल्गी की जो संरचना जो होती है, एल्गी जो प्लांट होता है उस पूरी जो उसकी बॉडी होती है उसको थैलस कहते हैं। और थैलस की यदि परिभाषा की बात करें तो पहले ही मैंने आपको बताया था कि थैलस एक ऐसी संरचना है प्लांट्स की जिसको हम जड़, तना और पत्तियों में विभेदित नहीं कर सकते, अर्थात इस प्रकार की संरचना को हम थैलस कहते हैं। और एल्गी की जो संरचना होती है वो थैलस रूप में होती है, जिसको हिंदी में हम सुकाय कहते हैं। तो जब एक ही थैलस में बने हुए युग्मक आपस में संयोजन कर, करने में समर्थ हों, यानी कि जुड़ जाएं, गैमेट्स एक ही थैलस के ऊपर बनते हैं, तो ऐसे शैवालों को हम क्या कहते हैं, समथैलस शैवाल या होमोथेलिक एल्गी कहते हैं। और इसके विपरीत जब संयुग्मन करने वाले नर और मादा युग्मक अलग-अलग तंतुओं या थेलस पर उत्पन्न होते हैं तो उस शैवालों को हम विषम थेलस एल्गी या हिटेरोथेलिक एल्गी कहते हैं। अब एक बार फिर हम वापस चलते हैं उसी के ऊपर कि जो शैवालों के अंदर लैंगिक जनन है वो मैंने आपको अभी बताया पिछली स्लाइड में कि तीन प्रकार से होता है शैवालों में लैंगिक जनन, समयुग्मन, असमयुग्मन और विषमयुग्मन। इंग्लिश में यदि हम बात करें तो आइसोगैमी, एनाइसोगैमी और ओगैमी। ये इंपॉर्टेंट है बच्चों, इसको ध्यान से पढ़ लीजिए आप कि शैवालों में लैंगिक जनन समयुग्मन, असमयुग्मन और विषमयुग्मन द्वारा होता है, यानी आइसोगैमी, एनाइसोगैमी और ओगैमी द्वारा होता है। अब हम अलग-अलग पढ़ते हैं तीनों को कि सबसे पहले है आइसोगैमी। आइसोगैमी को बोलते हैं समयुग्मन। तो जब मैंने अभी आपको बताया कि युग्मक जो होते हैं वो जुड़ते हैं और जब नर युग्मक और मादा युग्मक आपस में संयोग करते हैं और संयोग करके और युग्मनज बनाते हैं तो इस प्रकार की प्रक्रिया को हम लैंगिक जनन कहते हैं। एक सामान्य प्रोसेस के अंदर हमने देखा है। लेकिन समयुग्मन किसे कहते हैं? समयुग्मन वो होता है कि जब दोनों जुड़ने वाले यानी युग्मक, नर युग्मक और मादा युग्मक आकारिकी रूप से एक समान होते हैं और चल प्रकार के होते हैं, यानी कि गति करते हैं और दोनों एक ही आकार के होते हैं, तो इस प्रकार के हम लैंगिक जनन को क्या कहते हैं? आइसोगैमी या समयुग्मन कहते हैं। तथा जो जुड़ने वाले युग्मक हैं वो उत्पाद के रूप में डिप्लॉयड जाइगोस्पोर बनाते हैं और ऐसे समान युग्मकों को हम क्या कह देंगे? आइसोगैमेट्स कह देंगे। कहने का मतलब दो आइसोगैमेट्स मिलकर के और एक जाइगोस्पोर का निर्माण करता है और दोनों चल प्रकार के हैं, इसका मतलब उनके ऊपर फ्लैजिला होंगे, कसाब होंगे। ये यूलोथ्रिक्स में पाया जाता है। जैसे डायग्राम के थ्रू समझिए आप, जैसे ये लिखा हुआ है कि दोनों समान प्रकार के गैमेट्स, तो दोनों जो समान प्रकार के गैमेट्स हैं उनको हमने आइसोगैमेट्स कह दिया और दोनों समान प्रकार के जो गैमेट्स हैं उनमें फ्यूजन हुआ, यानी कि दोनों जुड़ गए और जुड़ने के बाद जो इस प्रकार की संरचना बन गई, दोनों जुड़ करके ये बने और ये जो संरचना बनी उसको हमने क्या कह दिया? जाइगोस्पोर कह दिया या युग्माणु कह दिया। तो ये जो लैंगिक जनन की पहली विधि जिसको हमने आइसोगेमी या संयुग्मन कहा। आइसोगेमी का मतलब दोनों गैमेट्स जो हैं वो समान आकार के हैं और चलने वाले हैं, चलते हैं, यानी कि दोनों के ऊपर फ्लैजिला होंगे और फिर वो जुड़ेंगे और जुड़ने के बाद जिस संरचना का निर्माण करेंगे उसको हम जाइगोस्पोर या युग्माणु कहते हैं। इन शैवालों में युग्मक संलयन युग्मक धानियों से बाहर जल में होता है, यानी ऐसे नहीं है कि युग्मक धानियों के अंदर होगा। इस प्रकार के शैवालों के अंदर जो ये युग्मकों का संलयन होता है वो बाहर जल में होता है। और इस प्रकार का जो जनन है, यानी कि जो अभी हमने चर्चा की आइसोगेमी की, या आइसोगेमी प्रकार का जो जनन है वो सबसे प्राइमेटिव टाइप का जनन है, यानी कि पुराने प्रकार का लैंगिक जनन है।
ये। और इसके बाद दूसरा जो हम बात कर रहे हैं एनाइसोगैमी की। एनाइसोगैमी को हिंदी में कहते हैं असमयुग्मन, जैसे नाम से स्पष्ट है। असमयुग्मन के अंदर क्या होता है, इस प्रकार के जनन के अंदर नर व स्त्री युग्मक भिन्न भिन्न आकार व गतिशीलता के होते हैं। अर्थात हम ये कह सकते हैं कि नर व मादा युग्मक जो होते हैं वो आकारिकी तथा क्रियाशीलता में एक दूसरे से अलग-अलग होंगे, भिन्न होंगे। इसमें क्या होता है, नर युग्मक छोटा होता है और चलता है यानी कि चल होता है, वह अतिसक्रिय होता है, जबकि मादा युग्मक जो होती है ना, वो मादा युग्मक बड़ा होता है और चलता है, लेकिन जो एक्टिविटी जो होती है वो एक्टिव नहीं होता, इतना अल्प सक्रिय होता है। तो ऐसे युग्मकों को हम एनाइसोगैमिट्स कहते हैं और इनके संलयन होने से जो की प्रक्रिया जो होती है उसको हम असमयुग्मकता या एनआइसोगैमी बोलते हैं। इसको भी हम डायग्राम से समझते हैं कि ये दो एनाइसोगैमिट्स हैं जिसके अंदर एक प्लस और माइनस दिखा रखा है। तो इसमें नर व स्त्री युग्मक जो मैंने बताया कि भिन्न भिन्न आकार के और गतिशीलता के होते हैं, कि इनकी गति भी अलग अलग होती है और आकार भी अलग अलग होता है। इसमें देखो नर युग्मक छोटा, चल और अतिसक्रिय दिखाया गया है, जो प्लस दिखा रखा है वो नर युग्मक है और माइनस वाला दिखा रखा है जो नीचे वो मादा युग्मक है। मादा युग्मक अपेक्षाकृत नर युग्मक से बड़ा है, दोनों में फ्यूजन होगा और फ्यूजन होने के बाद जो संरचना बनेगी उसको हम जाइगोस्पोर बोलते हैं। जो इस प्रकार का जो जनन है वो मुख्य रूप से क्लेमाइडोमोनास ब्राउनी जो है उसके अंदर पाया जाता है। और इस प्रकार में भी जो दोनों प्रकार के युग्मक संबंधित युग्मक धानियों में फिर जल में मुक्त होते हैं, अर्थात इनमें भी क्या होता है कि युग्मक संलयन जो होता है जल में ही होता है। अर्थात जो आइसोगेमी और एनाइसोगेमी है दोनों प्रकार का जो जनन है वो जल के अंदर ही होता है। उसके बाद तीसरा पॉइंट वो आता है ओगेमी। ओगेमी को हिंदी में बोलते हैं विषम युग्मन या विषम युग्मकता। इसके अंदर क्या होता है, यह लैंगिक जनन की सबसे अच्छी और सबसे अधिक विकसित विधि है। इसमें नर युग्मक तो छोटे होंगे, गतिशील होंगे और बहुत अधिक संख्या में नर युग्मक बनते हैं, जबकि जो स्त्री युग्मक होता है वो पर्याप्त बड़े होंगे तथा अचल होंगे। और जिस कोशिका में बनते हैं स्त्री युग्मक, जिस कोशिका में बनते हैं उसको हम उगोनियम बोलते हैं, जिसको हिंदी में अंडधानी कहते हैं। और वो वहीं के जो अंडधानी जो होते हैं उसी के अंदर जो स्त्री युग्मक होते हैं वो स्थिर रहते हैं, स्थित होते हैं। और नर युग्मक क्या करते हैं, इसमें तैरते हुए स्त्री युग्मक धानी के अंदर या उगोनियम के अंदर पहुँचते हैं और वहाँ पर जुड़ करके युग्मनज या जिसको हम निषिक्तांड बोलते हैं, यानी कि उस्पोर बनाते हैं। जैसे आप इससे समझिए कि यहाँ पर जो एंथेरोजॉइड्स हैं जिसको हमने नर युग्मक कहा, तो नर युग्मक जो है, नर युग्मक तैरता हुआ और जो मादा की अंडधानी है या ओगोनियम है उसके पास पहुंचेगा और वहाँ जाने के बाद वो संलयन करेगा, फ्यूजन होगा और फ्यूजन होने के बाद ओगोनियम के अंदर इस प्रकार जाइगोट का निर्माण होगा, जिसको हम ओस्पोर या निषिक्तांड बोलते हैं। हम एल्गी के अंदर लैंगिक जनन की बात कर रहे हैं और विकसित प्रकार की जो एल्गी हैं, जैसे हम आगे बात करें रोडोफाइसी की, जिसको, जिसके अंदर हम लाल शैवाल आते हैं। लाल शैवालों में और भी जटिल प्रकार का उगेमी पाई जाती हैं और उसके अंदर क्या होता है, नर और स्त्री जननांगों को हम अलग नाम से जान देते हैं, जिसमें रोडोफाइसी के अंदर, रोडोफाइसी के अंदर जो नर जननांग होता है उसको स्पर्मेसिया और स्त्री जननांग होता है उसको कार्पोगोनियम बोलते हैं। तो इस प्रकार का जो जनन है उगेमी, उगेमी प्रकार का जो जनन है वो मुख्य रूप से कोलियोकीट और क्लेमाइडोमोनास कोकिफिरा, उडोगोनियम और सार्गसम नामक जो शैवाल हैं उनके अंदर पाया जाता है। तो ये जो तीनों प्रकार का जो जनन है उसको आप इस वीडियो को एक दो बार देखेंगे तो आपको अच्छी तरह से क्लियर हो जाएगा कि संयुग्मन, असंयुग्मन या विषमयुग्मन किस प्रकार से होता है और कौन-कौन से शैवालों में होता है और जो अंत में जो है किस प्रकार ये बनते हैं शैवाल्स। Thank you student.